तो आज हम बात करेंगे थ्री राइट्स ओफ वर्किंग विमिन की तो फर्स्ट इस एक्कॉल पे फोर इक्कॉल वर्क इंडिया में लेबर लॉग के तहत लेबर लॉग एक्ट जो है ये बोलता है कि अगर गभात की सिमिलर नेचर का जो वर्क होता है अगर मेल और फीमेल पे दिया जाया फीमेल को और अगर नहीं दिया जाता है तो ये सरासा डिस्क्रिमिनेशन होगा उनके साथ और ये थ्री थिंग्स में बहुत जादा इंपॉर्टेंट है फर्स ट्रेनिंग ट्रांसफर और प्रमोशन, सेक्ड इस सेक्शल हरेस्मेंट अफ वूमें अट वॉक प्लेश, 2013 सेक्शल हरेस्मेंट एक्ट के तहट गवर्मेंट ने बोला है कि इस एक्ट में यह बोला जाता है कि कोई भी और्गनाजेशन है, प्राइवेट है या फिर तो एक sexual harassment committee बनाई जाए जिस कमिटी के इस कमिटी का बनाने से क्या फायदा होगा इस कमिटी का बनाने से ये फायदा होगा कि अगर females को कोई भी sexual harassment problem हो रहे होगी sexually कोई भी torture कर रहा होगा कोई भी male तो वो किसको बता सकती है sexual harassment committee को बता सकती है फिर देन उस पर action लिया जाएग third is maternity benefit act maternity benefit act बहुत ज़्यादा important होता है अगर कोई female working women हो और वो pregnant भी हो तो 2017 तक maternity benefit act में सिर्फ 12 weeks तक ही छुटिया मिलती थी बट फिर government ने देखा कि ये 12 weeks तो बहुत ज़्यादा problematic है तो इस वज़े से 26 weeks कर दिया गया 2017 के बाद और इसमें ये भी जोड़ा गया कि अगर कोई women उसमें कोई pregnancy में कोई problem ज़्यादा आरी और उसे 20 weeks से ज़्यादा उसके छुटि चाहिए तो वो maternity benefit act का इस्तिमाल करते हुए वो और छुटिया ले सकती है और इस employer ये नहीं बोल सकता कि नहीं तुम छुटि नहीं ले सकती है उसका अधिकार है women का और अगर इस वज़े से इस वज़े से employer उसको निकाल देता है नौकरी से तो इस act के दौरा वो sue कर सकती है उसके उपर इस act के दौरा employer एक वंदिश में आ जाता है कि नहीं हम नहीं निकाल सकते हैं उसको dismiss नहीं कर सकते हैं अपने वर्ग से so thank you so much आज की वीडियो यहीं समापत होती है धन्यवाद